Hello friends, welcome back to my YouTube channel Legum Gyan. मैं हूं आपका होस्ट एडवोकेट कुशलदीप शुक्ला। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है कि हम fundamentalrights को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हमने Art 12 से लेके Art 14 तक को डिस्कस कर लिया था। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Right to Equality को, यानी Right to Equality जो है आपका 14 टू 18 है डिफाइंड, जिसमें हमने 14 को ऑलरेडी डिस्कस कर ही लिया है। और आज की वीडियो में हम 15 Article को और Art 15 से लेके Art 18 तक सारे जो, जो आर्टिकल्स हैं इंपॉर्टेंट विद केस लॉस डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको DU LLB से रिलेटेड, जुडिशरी से रिलेटेड या ADPO या APO से रिलेटेड किसी भी तरह की कोई जो क्वेरी है या फिर जो इंपॉर्टेंट सिलेबस वगैरह है वो मैं डिस्कस करता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, लेट बिल्कुल नहीं करते हैं और आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब हम बात करते हैं fundamentalrights के बारे में, तो fundamentalrights जो हैं वो आपके, जैसा कि आपको पता है कि Art 12 से लेकर 35 तक डिफाइंड है, जिसमें जो Right to Equality है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके किसी भी एग्जाम के पर्पज़ से। तो फ्रेंड्स, अगर आप बात करो Art 15 की, तो Art 15 जो है ये बात करता है प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन के बारे में, यानी कुछ तरह की डिस्क्रिमिनेशन है, कुछ पर्टिकुलर डिस्क्रिमिनेशन है, कुछ पर्टिकुलर ग्राउंड्स के ऊपर, उनके बारे में बात, बात की गई है Art 15 के बारे में। तो अगर आप Art 15(1 की बात करो तो Art 15(1 कहता है no discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और place of birth can be made. आपको क्या याद करने की ज़रूरत है, जो ये ग्राउंड्स दे रखे हैं रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ, इसको आप एक कोड में लिख सकते हो कहीं पे, आप मतलब इसको एक शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हो ताकि आप इसको ना बोले, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन बनता है कि what are the grounds of discrimination in the Article 15, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ, यानी किसी की कोई क्या जात है, क्या वो कहाँ पैदा हुआ है या क्या उसका सेक्स है, इन किसी भी ग्राउंड्स के बेसिस पे आप किसी तरह से कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो। ये आपके fundamentalrights में, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के fundamentalrights में डिफाइंड है। इसी तरह से फ्रेंड्स, अगर Art 15 की 15(2 की बात करो आप, तो 15(2 कहता है prohibits discrimination at public places, shops, public hotels, restaurant, well, tanks, bath, bathing ghats etcetera and applies both to state and private individual. इसका फ्रेंड्स मतलब क्या हुआ कि देखिए, पहले क्या हुआ करता था, एक जब जमाना हुआ था जबकि वर्णा सिस्टम हुआ करता था, तो जो, अ, अगर कोई पर्टिकुलर किसी, किसी पर्टिकुलर क्लास से बिलोंग करता है जो कि वर्ण, वर्ण सिस्टम में इतनी ऊपर नहीं आती है, तो वहाँ पे उनके साथ क्या होता था कि उनको किसी नल को टच करने नहीं दिया जाता, कहीं मंदिर में उनको आना अलाउड नहीं था, या फिर मान लीजिए कोई पब्लिक रेस्ट-, पब्लिक रेस्टोरेंट है या कोई पब्लिक प्लेस है, वहाँ पे गैदरिंग उनकी अलाउड नहीं थी। तो इस तरह से कुछ डिस्क्रिमिनेशन हुआ करता था। तो इस चीज़ को मायने रखते हुए fundamentalrights में एक पर्टिकुलर आर्टिकल बनाया गया जहाँ पे उस चीज़ को मेंशन किया गया कि ऐसे किसी भी तरह की कोई भी एक्टिविटी जो है वो बिल्कुल तरह से वो मतलब कॉन्स्टिट्यूशन की नज़र में प्रोहिबिटेड है, यानी कि आप किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते किसी की पब्लिक प्लेस पे, चाहे वो शॉप हो, चाहे पब्लिक होटल हो, चाहे रेस्टोरेंट हो, चाहे कोई, कोई टैंक हो, चाहे कोई कुआँ हो, ऐसी कहीं भी यहाँ पे कहीं भी कोई पब्लिक गैदरिंग हो सकती है, कॉमन प्लेस है, वहाँ पे किसी पर्सन को किसी डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता है, वहाँ पे सारे पर्सन इक्वली ट्रीट किए जाएंगे।
और ये एक इंपॉर्टेंट इस, इस जो क्लॉज का इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये है कि जो 15 का 2 क्लॉज है वो, वो जो होता है वो स्टेट के साथ साथ प्राइवेट इंडिविजुअल पे भी अप्लाई होता है। यानी कि अगर स्टेट के द्वारा वायलेशन हो रहा है वो तो है ही इसमें, अगर कोई प्राइवेट इंडिविजुअल किसी पर्टिकुलर पर्सन का साथ डिस्क्रिमिनेशन करता है या उसके fundamentalrights का वायलेशन करता है तो वो भी यहाँ पे लायबल होगा। इसी तरह से फ्रेंड्स जो 15 का क्लॉज 3 है वो बात करता है provisions for protection of women and children. यानी कि देखिए होता क्या है फ्रेंड्स कि जैसे कि आप, जैसे कि हमने आर्टिकल 14 में डिस्कस किया था कि वैसे तो सारे लोग इक्वल हैं, बट जो अगर कहीं पे कोई रिक्वायरमेंट है किसी जगह से कि, कि विमेन के लिए कोई स्पेशल लॉज बनाया जाए या फिर चिल्ड्रन के लिए, तो वहाँ पे जो आपका, अ, ये 15(3 क्लॉज अप्लाई होता है। यानी कि यहाँ पे कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जिस, जिसमें विमेन को ज़्यादा ध्यान में रखा गया है या फिर चिल-, चिल्ड्रन को ज़्यादा ध्यान में रखा गया है। इसी तरह से फ्रेंड्स 15 का 4 क्लॉज क्या कहता है, provision to protect interest of backward classes first amendment act यानी 1951। क्या हुआ मतलब इसका फ्रेंड्स, जो 15 का क्लॉज 4 है वो बात करता है किसी पर्टिकुलर बैकवर्ड क्लास के बारे में। जैसे कि आप सबको पता होगा कि, अ, ऑल्दो सभी लोग इक्वल होते हैं, बट अगर कहीं पे लगता है कि किसी क्लास को किसी रिजर्वेशन की ज़रूरत है, किसी स्पेशल इम्यूनिटी की ज़रूरत है, तो वो आपका 15 के क्लॉज 4 में कवर हो जाता है। फ्रेंड्स इसी तरह से बात करो आप 15 के क्लॉज फिफ्थ में, It was inserted by 93rd Amendment Act 2005. It enables the state to make special provisions for advancement of socially and educationally backward class of citizens, including SC and ST, for admission in education institution, including private education institution. तो फ्रेंड्स क्या हुआ, जो 15 का क्लॉज 5 जो था वो 93rd अमेंडमेंट से ऐड किया गया। इसमें क्या हुआ फ्रेंड्स कि जो, जो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस हैं उनके लिए, उनके एडमिशन के लिए कॉलेज इंस्टीट्यूशन में कुछ स्पेशल प्रोविजन बनाए जा सकते हैं, कोई तरह का रिजर्वेशन किया जा सकता है, स्पेशल सीट्स रिजर्व करी जा सकती हैं। तो वो आपका क्लॉज 15 का क्लॉज 5 है, यानी आर्टिकल 15 का क्लॉज 5 आ जाता है, जिसमें ये बताया जाता है कि, अ, जो रिजर्वेशन से रिलेटेड कोई लॉ है, यानी कि कोई, अ, सोशली या इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास जो है उसके लिए, या फिर एस सी एस टी है उनके एडमिशन के लिए एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में, फिर प्राइवेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में अलग से क्लॉज जो हैं बनाए जा सकते हैं। जैसे आपने इंदिरा साहनी का केस पढ़ा होगा, और इस इंदिरा साहनी केस को भी हम आगे से अच्छे से डिस्कस करेंगे क्या क्या इंपॉर्टेंट उसमें, अ, क्या क्या इंपॉर्टेंट उसके प्रोविजन थे और क्या क्या गाइडलाइंस में आई थी। इसी तरह से क्लॉज 15 का क्लॉज जो, अ, आर्टिकल 15 क्लॉज 6 जो है, it was inserted by 103rd amendment act 2019। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है क्योंकि ये रिसेंट अमेंडमेंट है और इसी के थ्रू जो आपका ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन भी आया था। जैसा कि आपको बता दूं मैं कि व-, इसमें क्वेश्चन कई बार बन जाता है कि जो ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन है वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू आया था, कौन से ईयर में आया था। जैसे कि आपका पंद्रह सिक्स जो है, 15 का क्लॉज 6 जो है ये 2019 में ऐड हुआ है 103rd अमेंडमेंट के थ्रू। इसका क्या मतलब हुआ फ्रेंड्स कि it enables the state to make special provision for the advancement of any E W S citizens other than those mentioned in article 15 clause 4 and 15 clause 5। यानी देखिए फ्रेंड्स क्या होता है कि 15(4 और 15(5 जो था वो सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस जो हैं उनके, उनके ऊपर जो अप्लाई होता था, यानी कि जो अदर बैकवर्ड क्लासेस जो हैं ओबीसी जिसको बोलते हैं, ओबीसी हो गया, एस टी एस सी हो गया, वहाँ पे अप्लाई होता था। इसके अलावा जो 2019 में 15 क्लॉज, Article 15 का क्लॉज 6 जोड़ा गया, जिसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है, जो कि अगर मान लीजिए जनरल कैटेगरी में आता है बट वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आता है, तो उसके लिए स्पेशल प्रोविजन बनाए गए कि उनको 10% रिजर्वेशन देने की बात हुई। और इसकी क्या क्राइटेरिया है, क्या कंडीशन है, उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि इकोनॉमिकली, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उसके, उसमें जो रिजर्वेशन उनको दिया गया है उसके क्या, क्या कंडीशंस हैं, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उसकी हम अलग से बात करेंगे। तो जो 15 क्लास 4 और 15 क्लास 5 में जो लोग कवर हुए हैं उसकी बात यहाँ पे नहीं हो रही है। 15 क्लास 6 में स्पेशली जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो या फिर कोई इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए 10% रिजर्वेशन की बात की गई है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है कि कौन से अमेंडमेंट से ये बात आई है और कौन से ईयर में ये बात आई है, कौन सा आर्टिकल ऐड हुआ है, यानी 15 के कौन सा क्लॉज ऐड हुआ है, ये सब इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। फ्रेंड्स, इसी तरह से Art 16 जो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Art 16 बात करता है equality of opportunity in public employment, यानी क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे इक्वलिटी की बात हो रही है कहाँ, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में, और कौन सी इक्वलिटी और अपॉर्चुनिटी की बात हो रही है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। तो इसको एक बार देख लेते हैं अच्छे से। 16 का क्लॉज 1 एंड 2 जो है वो no discrimination in public employment on grounds of religion, race, caste, sex, descent, place of birth और रेजिडेंस। आपने देखा था 15, आ, आ, हम लोग Art 15 का क्लॉज 1 देख रहे थे, वहाँ पे भी इस तरह से ग्राउंड्स दिए गए थे, यहाँ पे कुछ चेंज है, मगर आपको ये चीज़ें सेपरेटली याद होनी चाहिए कि 16 के क्लॉज में यानी Art 16 में कौन-कौन से, अ, ग्राउंड्स हैं और इसी तरह से Art 15 में कौन-कौन से ग्राउंड्स हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप Art 16 की बात करो तो यहाँ पे religion, race, caste, sex, descent, place of birth और रेजिडेंस, इनके बेसिस पे किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता है। सभी को इक्वली ट्रीट किया जाएगा कि अगर कोई किसी रिलीजन से बिलोंग करता हो, कोई किसी रेस से बिलोंग करता हो, कोई किसी कास्ट से बिलोंग करता हो, कोई किसी भी सेक्स का हो, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो या थर्ड जेंडर हो, या फिर वो किसी प्लेस ऑफ बर्थ से, किसी पर्टिकुलर प्लेस से आता हो, तो उसके साथ किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये Art 16 का क्लॉज 1 और 2 में डिफाइन किया गया है। इसी तरह से क्लॉज 16 का, Art 16 का क्लॉज 3 अगर आप देखें तो residence within state is qualification for appointment for any government post, यानी इसमें क्या बात कर रहा है कि, अ, जो रेजिडेंस की बात कर रहा है कि within state is qualification for appointment of for any government post की बात यहाँ पे हो रही है। 16 का क्लॉज 4 जो है वो ये बात करता है friends for reservation of post in government job in favour of any backward class, यानी जो 15 का क्लॉज 4 था उसी के, उसी को अगर आप एक्सटेंड करके देखें सिक्स, क्लॉज Art 16 में, तो 16 का जो 4 है वो यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब्स में रिजर्वेशन की बात करता है किसी अदर बैकवर्ड, किसी, अ, सोशली इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास के बारे में, तो ये वहाँ पे बात होती है। अब 16 का क्लॉज, क्लॉज 4 अगर आप समझने की कोशिश करें तो it was added by seventy seventh amendment 1995। It empowered to state make any provision for reservation in matters of promotion for S C and S Ts, provision for reservation in promotion with consequential seniority added in eighty fifth amendment 2001।
क्या फ्रेंड्स इसका मतलब हुआ कि सेवेंटी सेवन अमेंडमेंट जो था उसमें जो इसने स्टेट को एम्पावर किया कि ये जो एस सी एस टी के रिजर्वेशन के लिए किसी पर्टिकुलर जो रिजर्वेशन के लिए लॉज बना सकती है यहाँ पे, यानी कि जो एस सी एस टी को रिजर्वेशन का प्रमोशन जो है उनका रिजर्वेशन सेवेंटी सेवन अमेंडमेंट के थ्रू हो सकता है। और जो कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी की जो बात हुई है वो एटी फिफ्थ अमेंडमेंट 2001 में ऐड करी गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, उसी तरह से फ्रेंड क्या होता है कि eighty eight eighty first amendment two thousand eight sought to end the fifty percent reservation limit for S C S T and O B C. It enabled the state to fill the backlog vacancies of previous year without considering the fifty percent ceiling limit. जैसे कि फ्रेंड्स क्या होता है कि आपको पता होगा कि रिजर्वेशन का सिस्टम क्या रहता है कि मान लीजिए जो अदर बैकवर्ड क्लास को रिजर्वेशन मिला है उसका जो आ, उसका जो एस सी एस टी या ओ बी सी इन सबका जो रिजर्वेशन का जो बात होती है, ये जो सीलिंग उनकी है वो फिफ्टी परसेंट है, यानी कि जो फिफ्टी परसेंट से ऊपर नहीं जाना चाहिए किसी हाल में। मान लीजिए कहीं पे दो सौ सीट्स हैं तो जो रिजर्वेशन की जो लिमिट रहेगी एस सी एस टी या ओ बी सी के लिए तो वो पचास तक ही होगी, यानी अगर मान लीजिए अगर दो सौ सीटें हैं तो सौ तक होगी, और सौ सीट्स जो हैं तो वो फिफ्टी सीट्स जो रहेंगी वही रिजर्व रहेंगी। जो रेस्ट फिफ्टी सीट्स हैं, अगर सौ सीट की बात हो रही है या फिर अगर दो सौ सीटों की बात हो रही है तो जो रेस्ट सौ सीटें हैं वो जनरल के लिए ही रहती हैं। मगर जो जो यहाँ पे कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी यानी जो जो बैकलॉग फिल करने की बात है उसका मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि अगर दो हज़ार बाईस की हम बात करें, दो हज़ार बाईस में किसी जगह पे हंड्रेड सीट्स निकालेंगे जिसमें से फिफ्टी सीट्स थी जो रिजर्व थी, मगर अगर ये जो फिफ्टी सीट्स थी वो फिल अगर नहीं हो पाती हैं किसी कारणवश, यानी कि उतने लोग नहीं आ पाते हैं उस पर्टिकुलर क्लास से, या उस, उस पर्टिकुलर उस क्लास से अगर वो उतने लोग सीट्स फिल नहीं हो पाते हैं, तो ये जो सीट्स हैं वो आपके जो नेक्स्ट जो, जो नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो सीट्स जो, जो अवेलेबल होंगी उसमें वो ऐड ऑन हो जाती हैं। तो इससे क्या होता है, जो फिफ्टी परसेंट का जो सीलिंग कैप है जो वो भी ब्रेक हो जाता है, यानी कि ये ऐसा नहीं रहता है कि वो फिफ्टी जो फिफ्टी का जो रेंज है, यानी कि जो फिफ्टी परसेंट का रेंज है वो यहाँ पे ब्रेक हो जाता है। इसका मतलब यही हुआ कि जैसे अगर मान लीजिए सौ सीटें थीं और पचास सीटें रिजर्व थीं और वो पचास सीटें जो रिजर्व थीं वो पचास की पचास सीटें फिल नहीं हो पाई, तो जो सीटें बचती हैं वो आपकी जो नेक्स्ट जो सीट्स आएंगी उसमें उनको ऐड कर दिया जाएगा, भले ही फिफ्टी परसेंट का जो क्लॉज है वो टूट रहा हो। ये थी बात फ्रेंड्स, एट्टी फर्स्ट अमेंडमेंट दो हज़ार एक के थ्रू ये चीज़ ऐड हुई थी। इसी तरह फ्रेंड्स सिक्सटीन का क्लॉज फाइव जो है, it provides for the incumbent of any office in connection with the affairs of any religious or denomination institution or any member of the governing body shall be a person professing a particular religion or belonging to a particular denomination is not a violation of the constitution. यानी कि कोई पर्टिकुलर कोई पर्सन है जो कि किसी पर्टिकुलर रिलीजन को प्रोफेस करता है तो वो यहाँ पे जो, अ, जो वायलेशन नहीं करता है fundamentalrights का, वो अपने उसके राइट्स को अपने तरह से कर सकता है, उसको उस तरह से एक्सरसाइज का कर सकता है। सिक्सटीन के क्लॉज सिक्स जो है फ्रेंड्स, वो आपका हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट 2019 में ऐड हुआ था, यानी कि हमने जब अभी बात करी थी फिफ्टीन क्लॉज सिक्स की, उसी को सिक्सटीन क्लॉज सिक्स में भी ऐड किया गया था। इसका क्या मतलब हुआ friends, for E W S citizen other than mention in clause 4 in addition to the existing reservation and subject to maximum of 10% of the post in each category. यानी फ्रेंड्स क्या हुआ इसमें भी जो 10% रिजर्वेशन की बात हुई, और clause 3 4 5 of article 16 are exception to the general rule of equality in matters of employment और अपॉइंटमेंट। ये 3 4 और 5 जो हैं वो जनरल रूल जो होता है इक्वालिटी का उसका एक्सेप्शन होते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि वीमेन से रिलेटेड या किसी अदर बैकवर्ड क्लास से रिलेटेड या शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब से रिलेटेड लॉज बनाए जा सकते हैं, उसको ये बात नहीं बोला जाएगा कि ये इक्वालिटी का वायलेशन कर रहा है किसी तरह से। और 16 का क्लॉज 6 जो है वो, अ, हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट से ऐड ऐड हुआ था और इसमें टेन परसेंट रिजर्वेशन, 10% जो पोस्ट हैं वो, वो उसको वैकेट किया जाएगा जनरल कैटेगरी के लिए, ये यहाँ पे बात हो रही है। फ्रेंड्स अब बात करते हैं Art 17 एंड Art 18 की, जो बात करता है अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी की Art 17 और अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स की बात करता है Art 18। अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी की आप बात करो तो जैसे मैंने आपको बताया कि पहले, अ, जब इस आ, पहले के ज़माने में क्या हुआ था कि बहुत ही छुआछूत हुआ, छुआछूत हुआ करती थी, जिसमें मतलब कि, अ, अनटचेबिलिटी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस में थी। जो अपर क्लास के लोग हुआ करते थे वो लोअर क्लास के लोगों को छूना या उनके साथ कोई चीज़ लेना देना या उनको अपनी किसी चीज़ को टच करने से, अ, कतराते थे या इस तरह की चीज़ें थी। ये, ये जो ये एक्ट थे ये काफ़ी प्रैक्टिस में थे। तो इस चीज़ को देखते हुए fundamentalrights में स्पेशली इस आर्टिकल को ऐड किया गया ताकि इस तरह की जो प्रैक्टिस है वो अबॉलिश करी जा सके और इसको पीनल लॉज में भी डाला गया, यानी कि इसका ऐसा करना कानूनी अपराध भी है और इसके लिए सजा भी हो सकती है। It provides the untouchability is abolished and its practice in any form is forbidden, यानी अनटचेबिलिटी कंप्लीटली अबॉलिश हो चुकी है और इसकी जो प्रैक्टिस है वो किसी तरह से अगर करी जा रही है तो वो पूरी कम्प्लीटली, अ, रॉन्ग है, गलत है। The enforcement of any disability arising out of untouchability shall be punishable in accordance with the law. मैंने अब जैसे बताया आपको कि ये पनिशेबल भी है, पीनल लॉ के अंदर भी आता है। The parliament has pass protection of civil rights act 1955। तो पार्लियामेंट ने स्पेशली प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स के बारे में बात करी, एक, एक एक्ट पास किया 1955 में to abolish untouchability. In Asiad project workers case supreme court held that right under article 17 is also available against private individual also. जैसे कि फ्रेंड्स Art 17 जो है उसमें जो राइट्स अवेलेबल हैं वो केवल स्टेट के अगेंस्ट नहीं है, वो किसी पर्सन पर्टिकुलर इंडिविजुअल के अगेंस्ट भी हैं। जैसे कि आपने Art 15 में पढ़ा था कि वो भी, आ, प-, प-, प्राइवेट इंडिविजुअल पे भी अप्लाई होता था, इसी तरह से Art 17 जो है वो प्राइवेट इंडिविजुअल पे भी अप्लाई हो सकता है। यानी कि कोई पर्सन, कोई इंडिविजुअल पर्सन अगर किसी पर्सन को के साथ अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस करता है या उसके साथ कोई ऐसा भेदभाव करता है तो वो भी इक्वली लाइबल होगा fundamentalrights के वायलेशन में उस पर्सन के। फ्रेंड इसी तरह से एटीन, अगर Art 18 की बात करो तो जिसमें अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स की बात होती है, तो Art 18 का क्लॉज 1 देखें आप तो except military and academic titles, यानी कि अगर कोई जो मिलिट्री टाइटल मिलता है या कोई एकेडमिक टाइटल मिलता है तो वो इसमें अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स में नहीं आएगा। यानी कि जो अबॉलिशन टाइटल है जो मतलब जो पहले ज़माने में होता था कि सर इस तरह से कुछ चीज़ें लगा लेते थे लोग नाम के आगे, जो राजा महाराजा होते थे, तो उन चीज़ों की बात हुई है यहाँ पे। अगर किसी को आर मिलिट्री से थ्रू कोई अवार्ड मिलता है या कोई टाइटल मिलता है तो वो जो है वो इसमें इस इस क्राइटेरिया में नहीं आता है। फॉर एग्जांपल भारत रत्न कोई है, कोई पद्म विभूषण है, कोई पद्मश्री है, कोई नेशनल अवार्ड विनर है, तो उसको टाइटल्स की अबॉलिशन की कैटेगरी में नहीं लाएंगे। फ्रेंड्स, इसी तरह से Article, Article 18 का क्लॉज 2 जो है, it provides that no citizen of India shall accept any title from any foreign state. यहाँ पे ये इस तरह की बात करता है, ये प्रोहिबिट करता है किसी फॉरेन स्टेट किसी तरह का कोई टाइटल लेने के लिए। इसी तरह से क्लॉज 18 क्लॉज 3 जो है वो it provides that a non citizen holding any office of profit or trust under the state shall not accept any title from any foreign state except with consent of the president. यानी कि कोई पर्सन है जो कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट अगर गवर्न करता है तो उसको ये प्रोहिबिट किया जाता है कि वो किसी फॉरेन स्टेट से टाइटल नहीं एक्सेप्ट करेगा अनटिल एंड अनलेस वो प्रेसिडेंट की कंसेंट नहीं ले लेता है। Article 18 का क्लॉज 4 जो है वो it provides that no person holding any office of profit or trust under the state shall without the consent of the president accept any present, emolument or office of any kind from or under any foreign office. यानी फ्रेंड्स, जैसे कि मान लीजिए कोई पर्टिकुलर, मान लीजिए कि फॉरेन, फॉरेन मिनिस्टर है या कोई भी है जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, अ, जो होल्ड कर रहा है गवर्नमेंट में, तो उसको ये, अ, इसको ये डायरेक्ट किया जाता है कि वो फॉरेन स्टेट से किसी तरह कोई प्रेजेंट, कोई गिफ्ट जो वो नहीं लेगा अनलेस, अनलेस एंड अनटिल वो प्रेसिडेंट की कंसेंट नहीं लेता है, या फिर, अ, अनलेस एंड अनटिल प्रेसिडेंट को अलाउ या फिर नहीं करता है, तब तक वो उस चीज़ को नहीं लेगा। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज की जो कि आपके, अ, बड़े ही रेलिवेंट हो जाते हैं आर्टिकल जब आप पढ़ते हो Art 15 से लेके 18 तक। तो जो Art 15 में जो इंपॉर्टेंट केस है आपका वो है स्टेट ऑफ मद्रास वर्सेस चम-, चंपकम देवराजन। इसमें इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स क्या हुआ था कि Supreme Court declare that Supreme Court declared void the government order by Madras government which reserved seats in state medical and engineering colleges for different communities on the basis of religion, race and caste. Supreme Court nullified it because it's classified students on the basis of caste and religion. तो फ्रेंड्स इसमें क्या हुआ, मद्रास गवर्नमेंट ने, आ, कुछ कास्ट के रिलीजन और कास्ट के बेस पे सीट्स को रिजर्व कर दिया था, तो इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया और इसको जो, अ, ये बोलते हुए कि ये फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल राइट का वायलेशन है, इसलिए इसको null and void Supreme Court के द्वारा कर दिया गया। इसी तरह से फ्रेंड ये जो इंपॉर्टेंट एक, एक और केस लॉ है Art 15 में, वो है Pramati educational and cultural trust versus union of India, all India, all India report 2014 Supreme Court 2114, ये आपकी की साइट, साइट, साइटेशन है। तो फ्रेंड इस केस में क्या हुआ था, इस केस में, अ, सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया that classification of unaided private educational institution and aided private education institute is not violative of Article 14। यानी कि कोई ऐसा कॉलेज, कोई ऐसा एजुकेशन, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है जो कि, आ, गवर्नमेंट से एड लेता है, या फिर कोई ऐसा एजुकेशन इंस्टीट्यूट है जो गवर्नमेंट से एड नहीं लेता है, यानी कि अनएडेड है या फिर एडेड है, तो इसका क्लासिफिकेशन करना Art 14 का वायलेशन बिल्कुल नहीं है। वो प्राइवेट कॉलेज या गवर्नमेंट कॉलेज के तौर पे वो उनका क्लासिफिकेशन हो सकता है, मगर इससे ये नहीं बोला जाएगा कि वो Art 14 का वायलेशन कर रहा है।
इसी तरह से फ्रेंड्स आपका Art 16 में बड़ा इंपॉर्टेंट केस हो जाता है Indira Sawhney versus Union of India A I R 1993 Supreme Court 477। Friends ये जो आपका केस लॉ है काफ़ी बड़ा केस लॉ है। इसके मैं कुछ आपको जिस्ट बताने की कोशिश करता हूँ कि क्या-क्या मेन मेन पॉइंट्स थे जो आपके इसमें हेल्ड करे गए। जो ये जो आपका आर्टिकल, अ, इंदिरा साहनी जो केस है वो 16 क्लॉज 4 के अंदर आता है। इसमें क्या फ्रेंड, अ, हेल्ड किया गया, it backward class of citizens in Article 16 clause 4 can be identified on the basis of caste and not only on economic basis, but caste alone cannot be the basis for consideration. क्या मतलब हुआ इसका फ्रेंड्स कि जो अगर हम बैकवर्ड क्लास की बात करते हैं वो किसी पर्टिकुलर कास्ट बेस्ड आइडेंटिफाई किया जा सकता है, ना कि सिर्फ इकोनॉमिक बेसिस पे। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ में ये है कि ये भी नहीं होगा कि वो सिर्फ कास्ट बेस्ड रहे, यानी कि उन दोनों फैक्टर्स को कंसिडर किया जाएगा, एक तो उनका इकोनॉमिक कंडीशन, साथ ही साथ उस किस कास्ट से बिलोंग कर रहा है, इन दोनों फैक्टर्स को रखा जाएगा। एक भी किसी फैक्टर को इंडिविजुअली डील नहीं किया जाएगा कि जिस because वो इस कास्ट से बिलोंग कर रहा है तब वो, अ, उस, उस, अ, रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल है या नहीं, या फिर बैकवर्ड क्लास के अंदर आता है या नहीं, या फिर वो किसी उसकी इकोनॉमिक कंडीशन सही है या नहीं, उस बेसिस पे आ जाए। जैसे कि आपने सुना होगा कि अदर बैकवर्ड क्लास में भी दो लेयर्स बनाई गई थी, creamy layer, non creamy layer, यानी कि जो क्रीमी लेयर में आता है उसको रिजर्वेशन या उसको किसी तरह का कोई perks नहीं मिलेगा। तो यही एक ग्राउंड था कि उसमें यह बोला गया कि दोनों चीज़ों को फैक्टर्स को कंसिडर किया जाएगा, तब ये डिसाइड किया जाएगा कि वो उसको उस पर्टिकुलर कैटेगरी में डाला जाए या नहीं। इसी तरह से फ्रेंड्स का जब इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था, तो the court struck down economic criterion for reservation on the ground that Article 16 clause 4 does not mention it. तो जैसे कि आपको बता दिया कि इकोनॉमिक जो क्राइटेरिया है उसको डिनाई किया गया, उनमें उसमें कास्ट और इकोनॉमिक दोनों चीज़ों को मेंशन करते हुए उसको देखा जाएगा। Article 16(4 is not an exception to Article 16(1, it is an instance of classification, reservation can be made under Article 16(1। तो फ्रेंड्स ये जो है Art 16(4 है वो एक्सेप्शन नहीं है 16(1 का, इसमें रिजर्वेशन किया जा सकता है, ठीक है। और इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये हुई फ्रेंड्स कि court overruled its decision in Balaji versus State of Mysore in which it was held that Article 16(4 is an exception to Article 16(1। Friends क्या हुआ था कि Balaji versus State of Mysore में क्या डिस्कस किया गया था कि जो Art 16(4 है वो 16 क्लॉज 1 का एक्सेप्शन है, तो इस चीज़ को ओवररूल कर दिया गया और सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया कि ये ऐसा कुछ नहीं है, जो Art 16(4 है वो एक सेपरेट, अ, आर्टिकल है, अ, सेपरेट क्लॉज है, उसमें 16(1 को से उसका रिलेशन नहीं है कि वो उसका एक्सेप्शन नहीं बनता है। इसी तरह से फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट और ये था कि backward class in Article 16(4 is not similar to socially and educationally backward in Article 15(4। तो जो 16(4 में जो बैकवर्ड क्लास की बात करी गई है तो वो एस सी बी सी जो आपका होता है socially and economically backward class से रिलेट नहीं करता है। It is much more than socially and educationally backward class. Certain classes may not qualify for Article 15(4 but they may qualify for Article 16(4। यानी क्या मतलब हुआ फ्रेंड्स कि जो अगर कुछ ऐसी क्लासेस हैं जो 15 क्लॉज 4 में भले ना फॉल करें बट वो 16 क्लॉज के जो 4 जो है उसमें फॉल कर सकती हैं, तो इसका जो क्राइटेरिया है वो बड़ा है उससे।
Court overruled Balaji's decision on this point in which it was held that backward class of citizen under Article 16(4 is same as socially and educationally backward class. इसमें भी फ्रेंड्स जो, अ, बालाजी वर्सेस स्टेट ऑफ मैसूर का केस था उसको ओवररूल करा गया और उसमें ये बोला गया कि जो आपकी जो एस ई बी सी यानी socially and educationally backward class article 15 clause 4 में जो डिफाइन करी गई है और 16 क्लॉज 4 में जो बैकवर्ड क्लास की बात हुई है उसका क्राइटेरिया जो है वो 15 क्लॉज 4 के socially and educationally backward class से ज़्यादा बड़ा है, इसमें चीज़ें काफ़ी कवर हो सकती हैं। इसी तरह से friend creamy layer must be excluded from backward class. जैसे मैंने बताया आपको कि दो तरह की बैकवर्ड क्लास में दो तरह की लेयर्स होती हैं, एक क्रीमी लेयर एक नॉन क्रीमी लेयर। उसका एक क्राइटेरिया भी है, उसको हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे बाद में। तो क्रीमी लेयर क्या है कि अगर कोई क्रीमी लेयर से बिलोंग करता है तो वो रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल नहीं होगा और ये जो बैकवर्ड क्लास है उससे एक्सक्लूड किया जाएगा, उसको, उसको एज जनरल क्लास में ही ट्रीट किया जाएगा। Article 16(4 जो है it permits classification of backward class into backward and more backward class, यानी कि जो Article 16 क्लॉज 4 है उसमें जो बैकवर्ड को भी फर्दर डिवाइड किया गया है कि जो एक्चुअल में बैकवर्ड क्लास है वो और जो मोर बैकवर्ड क्लास है उसमें डिफाइन किया गया है, यानी कि जिस क्लास को लगता है कि उसको, आ, आ, जो बैकवर्ड क्लास में नहीं रखना चाहिए उनको क्रीमी लेयर में डाल दिया गया, तो इस तरह से उनका फर्दर डिवीजन किया दिया, कर दिया गया। और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि reservation shall not exceed 50% in extraordinary situation, it may be relax in favour of people living in far flung and remote areas of the country. तो फ्रेंड्स क्या था, जो अपर कैप थी इसकी वो 50% थी कि अगर कहीं भी कोई रिजर्वेशन होता है इंक्लूडिंग ये, अ, अदर बैकवर्ड क्लासेस, अ, तो या फिर schedule class and schedule tribes, उसका जो रिजर्वेशन का क्राइटेरिया रहेगा वो 50% से ऊपर नहीं जाएगा। मान लीजिए कहीं 100 सीट्स हैं तो सारे रिजर्वेशन, सारी रिजर्व सीट्स को मिला के 50 तक ही रेंज रहेगी, जो रेस्ट 50 सीट्स बचेंगी वो जनरल कैटेगरी के लिए रिमेनिंग रहेंगी। और फ्रेंड्स में इंपॉर्टेंट चीज़ ये हुई, in this case court overruled Devadasan versus Union of India and held that carry forward rule is valid provided it should not result in breach of 50% rule. तो फ्रेंड जो कैरी फॉरवर्ड रूल की मैंने अभी बात करी थी Article 16 में जब पढ़ रहे थे कि, अ, अगर जो रिमेनिंग सीट्स बचती हैं उनको नेक्स्ट ईयर जो है ऐड कर दिया जाता है, तो वो जो रूल है वो वैलिड है। वो देवदासन केस जो था उसको, उसका ओवररूल कर दिया गया, वहाँ पे इस चीज़ को वैलिड नहीं करार किया गया था। तो यहाँ पे ये बोला गया कि ये चीज़ वैलिड है और ये कंप्लीटली वैलिड है इस चीज़ को, और इसको कैरी फॉरवर्ड रूल कर दिया जा सकता है, मगर 50% का जो, जो, जो रूल है वो वैलिड नहीं होना चाहिए। Court held that reservation under Article 16(4 can not be made in promotions. इसमें हैंड, अ, कोर्ट ने हेल्ड किया कि जो रिजर्वेशन है वो Article 16 क्लॉज 4 में प्रमोशन में हेल्ड नहीं किया जा सकता है। इसी तरह से फ्रेंड्स जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपके, अ, Article 17 से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं वो एक बार देख लेते हैं। जो केस लॉज जो हैं आपका Article 17 जो इंपॉर्टेंट केस लॉज है People's Union for Domestic Rights versus Union of India, इसकी साइटेशन क्या है friend, All India Report 1982 Supreme Court 1473 known as Asiad Project Workers case. इसमें फ्रेंड्स क्या हेल्ड किया गया, it is also known as Asiad Project Workers case. Supreme Court held that right under Article 17 is available against private individual also. जैसे कि मैंने पहले बता दिया था आपको कि Article 17 जो है वो प्राइवेट इंडिविजुअल पे भी अप्लाई होता है, यानी कोई प्राइवेट इंडिविजुअल किसी पर्सन का जो Article 17 को वायलेट करने की कोशिश करता है तो वो भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल होगा। इसी तरह से फ्रेंड जो इंपॉर्टेंट केस का हो जाता है वो है Article 18 से related Balaji Raghavan versus Union of India.
जो आपका Balaji Raghavan Union of India A I nine ninety six, Supreme Court seven seven zero जो इसका है, इसको इसमें फ्रेंड्स क्या हुआ था, Supreme Court held that national awards would not amount to title within Article 18. The court also held that the national award shall not be used as suffixes or prefixes. Friends, अगर किसी पर्सन को कोई नेशनल अवार्ड मिलता है तो वो Article 18 में अबॉलिशन के अंदर नहीं आता है। बट हाँ, कोर्ट ने ये सजेस्ट किया कि अगर किसी को कोई, कोई नेशनल अवार्ड मिलता है तो वो उसको एज ए प्रेफिक्स या सफिक्स ना यूज़ करे, ये, ये जो प्रैक्टिस है वो अवॉइड करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक हमने बात कर ली Article 15 से लेके Article 18 तक with case laws, important provisions, important articles, important sub clauses, sub clauses हमने सारे डिस्कस कर लिए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please do subscribe my channel Legum Gyan, और इसी तरह से वीडियो लेके आता रहूँगा। Thank you so much, have a nice day.
Don't waste my fucking time.
Thanks, friend.